Welcome to InfoTV. This is Professor Cyrus Gonda with another episode of The Cyrus Show. आपको पता है कि दुनिया में कौन सी टफेस्ट एग्जाम है पास होने के लिए? यूपीएससी नहीं, आईआईटी एंट्रेंस नहीं, आईआईएम एंट्रेंस नहीं, हार्वर्ड एंट्रेंस नहीं। सबसे टफ एग्जाम है क्वालिफाई करने के लिए बनना है तो आपको एक London का TaxiDriver. चलिए सुनते हैं ये एकदम इंटरेस्टिंग कहानी। ये कहानी शुरू होती है 1851 में, मोर देन 170 इयर्स अगो। London का वर्ल्ड फेयर था। वो टाइम पे बहुत वर्ल्ड फेयर हुए, New York world fair, Paris world fair, London world fair. वो टाइम पे कोई इंटरनेट नहीं था, एरोप्लेन नहीं था। बिजनेसमैन को देखना था कि दूसरे देशों क्या कर रहे हैं डेवलपमेंट में, इंडस्ट्री में। तो एक एक सिटी पकड़ के अपने जो भी इंडस्ट्रियलिस्ट ने डेवलप किया, अपने इन्वेंटर्स ने डेवलप किया, वो शोकेस करती थी एक फेयर की तरीके से। और all over the world people used to come and see, understand the development, buy those products for their own countries and go back. तो 1851 में हुआ London world fair. All over the world people came to visit London. बहुत अच्छा लगा फेयर, शहर भी बहुत अच्छा लगा। एक नेगेटिव फीडबैक ये सब वर्ल्ड टूरिस्ट ने उधर के प्रिंस अल्बर्ट को दिया। आपके जो टैक्सी वाले हैं, वो टाइम पे टैक्सी गाड़ी तो नहीं थी, घोड़ा गाड़ी थी। उन लोग टैक्सी चलाते थे, घोड़ा गाड़ी टैक्सी। आपके घोड़ा गाड़ी वालों को आपका शहर के बारे में ज्यादा जानकारी नहीं है। कुछ बोलते हैं तो घुमा फिरा के लेके जाते हैं, हमें वो अच्छा नहीं लगा, हमारा टाइम वेस्ट हुआ, और फिर वो चले गए। प्रिंस अल्बर्ट ने एक फीडबैक सीरियसली लिया, क्या कर सकते हैं इसे इंप्रूव करने के लिए। बहुत सोचा, बहुत सोचा, और फिर 1865 में उन्होंने एक टेस्ट डिवाइस की ये घोड़ा गाड़ी टैक्सी वालों के लिए, जिसका नाम था The Knowledge. और ये नॉलेज London शहर की होनी चाहिए हर लाइसेंसी टैक्सी वाले को। आज भी टैक्सी वाले को London में The Knowledge टेस्ट पास करना जरूरी है अगर उसे लाइसेंस चाहिए London में टैक्सी चलाने के लिए। ये इतनी डिफिकल्ट टेस्ट है कि स्मार्ट इंडिविजुअल्स को 3 से 4 साल मेहनत, हार्डवर्क और स्मार्ट वर्क लगता है, तभी जाके नसीब है तो पास हो जाते हैं। This is The Knowledge. इतनी डिफिकल्ट टेस्ट है और इतनी स्टडीज करनी पड़ती है ये टेस्ट के लिए कि साइंटिस्ट ने खोजा है कि हमारा ब्रेन का जो पार्ट मेमोरी डेवलपमेंट में रहता है, जो ये एग्जाम पास कर चुके हैं उन लोग का वो पार्ट इनलार्ज हो गया है। इतना स्ट्रेस आया है वो ब्रेन के पार्ट के ऊपर। चलिए देखते हैं ये टेस्ट का सिलेबस क्या होता है। London एक बहुत पुराना सिटी है। 43 बीसी में रोमन्स ने London को फाउंड किया। तब से ये शहर बढ़ता गया है, बढ़ता गया है, बढ़ता गया है। आजू बाजू के गांव शहर को एनवेलप करके आज एक एकदम मेट्रोपोलिस बन गया है। TaxiDriver बनना है तो हर एक आदमी each of the more than 25,000 roads and streets के नाम बाय हार्ट होने चाहिए। सिर्फ नाम नहीं, कहां से कहां जाता है। एग्जाम में पहला सवाल यह होता है, मुझे पॉइंट ए से पॉइंट बी जाना है, मैं शहर के बारे में कुछ नहीं जानता हूं, आप मुझे फास्टेस्ट टाइम में पॉइंट ए से पॉइंट बी लेके जाइए। रैंडम कोई भी दो पॉइंट्स इन द सिटी पूछा जाएगा। ये इंटरव्यू होता है। पास्ट टैक्सी ड्राइवर्स जो एक्सपर्ट्स है उन लोग इंटरव्यू लेते हैं क्योंकि उन लोग को बड़ी जानकारी है। ऐसे चार रूट्स आपको पूछे जाते हैं, आपको एक गलती भी माफ नहीं है उसमें। शॉर्टेस्ट रूट पॉसिबल आपको देखना है, नो एंट्री किधर है, वन वे किधर है, कोई रास्ते में कंस्ट्रक्शन चल रहा है और आज की तारीख में रास्ता वो बंद है, सिग्नल बिजी हो सकती है पीक टाइम पे, उसको अवॉइड करना है। छोटी सी छोटी गली आपको पता होना चाहिए पॉइंट ए से पॉइंट बी में ग्राहक को, पैसेंजर को जल्द से जल्द पहुंचाने के लिए। तो यह होता है टेस्ट का पहला भाग। सेकंड पार्ट रहता है, शहर में तो, बड़े शहर में तो कितनी चीजें होती है, hospitals, nursing homes, temples, churches, museums, art galleries, department stores, shops, schools, colleges, restaurants, hotels, pubs, statues. कोई भी विजिटर आके कोई भी चीज पूछ सकता है, मुझे यहां जाना है, और TaxiDriver को इमीडिएटली उसे ले जाना पड़ता है। एक TaxiDriver तो बोल रहा था, मेरे पास एक पैसेंजर आया, एक छोटा सा स्टैच्यू है London में किधर, वो एक फुट से भी छोटा स्टैच्यू है। वो पैसेंजर ने अपने शहर में ये बारे में पढ़ा था और उसको देखना था, वो भी मुझे जानना था कि कहां है, और मैं जानता था, इसके लिए मैं उसे डायरेक्टली लेके जा सका। ये इंट्रिकेट डिटेल्स टेस्ट के लिए बहुत जरूरी है जानना। सिर्फ किताब से नॉलेज नहीं आती है। जिन लोग ये टेस्ट पास करते हैं वो किताब तो पढ़ते ही हैं, मैप्स तो पढ़ते ही हैं, उसके बावजूद स्कूटर और पैर पे पूरा शहर सौ से ज्यादा टाइम घूम चुके हैं। Every detail of that city is impressed in their mind, then only can they pass this test. London शहर में चलाने का एक और भी प्रॉब्लम है, कोई भी सीधा रास्ता नहीं है, बीच में पार्क आ जाएगा, रेलवे क्रॉसिंग आ जाएगा, नो एंट्री आ जाएगी। ये सब चीज नॉलेज को और डिफिकल्ट कर देती है। अभी अभी डेढ़ सौ साल बाद किसी ने पूछा, अभी तो GPS है, अब ये नॉलेज की जरूरत क्या है? तो ये पुराने टैक्सी वाले हैं जिन्होंने ये टेस्ट पास किए, The Knowledge. उन्होंने कहा चल हम चैलेंज करते हैं, हम बिना GPS के साथ में शुरू करते हैं गाड़ी, आप एक GPS वाले ड्राइवर को बिठाओ जिसको London की नॉलेज नहीं है, और दोनों को एक ही जगह बोलो पहुंचने के लिए, देखते हैं कौन पहले पहुंचता है। आराम से ये जो नॉलेज वाला था वो बहुत पहले पहुंच गया शॉर्टेस्ट रूट से। GPS भी The Knowledge टेस्ट के सामने फेल कर देता है। आप जो भी फील्ड में हो, कारपेंट्री में हो, प्लम्बिंग में हो, अकाउंटिंग में हो, टीचिंग में हो, आपकी फील्ड के बारे में आपको इसी तरह इन डेप्थ नॉलेज है तो आप भी हाईली सक्सेसफुल हो जाएंगे कोई भी फील्ड में, like these London taxi drivers who for the last 170 years have been giving the most difficult test in the world, the knowledge. For more such interesting information, please keep watching more episodes of The Cyrus Show.